नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शैरन। भारत के खिलाफ कई बार बयान कर बयान देने वाली और अपने बयानों को लेकर चर्चा में रहने वाली लेखिका Arundhati Roy के ऊपर Delhi के एलजी वीके सक्सेना ने लिया है बड़ा एक्शन। जी हां, 14 साल पुराने मामले को लेकर फिर एक बार होगी तहकीकात और Arundhati Roy के ऊपर चलेगा UAPA के तहत मामला। जी हां, दरअसल आपके लिए बता दें कि कश्मीर के केंद्रीय विश्वविद्यालय में अंतरराष्ट्रीय कानून के पूर्व प्रोफेसर डॉक्टर शौकत हुसैन और के खिलाफ जो है वो UAPA के तहत केस चलाने की मंजूरी आज Delhi के लेफ्टिनेंट गवर्नर के द्वारा दी गई है। और ये मामला 2010 का है कि एक तरफ शौकत हुसैन तो वहीं दूसरी तरफ Arundhati Roy के ऊपर भी UAPA के तहत चलेगा मामला। देखिए, जिस Arundhati Roy के ऊपर यूपीए की गवर्नमेंट के द्वारा हुआ था मामला दर्ज, आज वही Congress के नेता आज अरुंधति के ऊपर चल रहे मामले को लेकर लगातार उनकी बौखलाहट सामने आ रही है। दरअसल आपके लिए बता दें कि ये बयान जो है वो 2010 में दिया गया था अरुंधति के द्वारा, जिस पर उन्होंने कश्मीर को लेकर जो है वो कई तरीके से भड़काऊ भाषण दिया था और यहां पर अरुंधति ने कहा था कि भारत को कश्मीर अलग करने का प्रचार भी किया गया था और ये तक कहा था कि कश्मीर भारत का हिस्सा है ही नहीं। आज उस पूरे मामले को लेकर अगर Delhi के उपराज्यपाल वीके सक्सेना ने बड़ा एक्शन लिया है, इस पूरे मामले पर UAPA के तहत मुकदमा चलाने की मंजूरी दे दी है। तो वहीं देखिए आज किस तरीके से विपक्ष की बौखलाहट सामने आ रही है। जिस समय पर यूपीए की गवर्नमेंट थी उस समय पर सुशील पंडित के द्वारा जो है वो शिकायत दर्ज कराई गई थी, एफआईआर दर्ज कराई गई थी, जिसमें Arundhati Roy, हुसैन और कथित तौर पर और भी लोग मौजूद थे, जिसमें कश्मीर को लेकर इस तरीके से बयान दिए गए। पर आज उसी Congress के नेता उन तमाम चीजों को भूलकर आज Delhi के एलजी को टारगेट कर रहे हैं और इसमें सबसे पहला नाम है प्रशांत भूषण, जो कि एक वकील भी है अपने पेशे से। जी हां, सोशल मीडिया यानी कि फॉर्मर Twitter पर एक पोस्ट डालकर प्रशांत भूषण ने एलजी के इस फैसले का विरोध किया है और कहा है कि इसीलिए एलजी ने कश्मीर के लिए आजादी की वकालत करने के आरोप में Arundhati Roy के खिलाफ 14 साल पुरानी एफआईआर पर UAPA आतंकवाद कानून के तहत अभियोजना की मंजूरी दे दी है। यानी कि 2024 की हार से कुछ सीखा नहीं है और भारत को तानाशाही, और वहीं इसी के साथ उन्होंने कहा है कि रिपब्लिक बनाना के लिए जो है वो अधिक दृढ़ संकल्प, यानी कि लगातार प्रधानमंत्री Narendra Modi की सरकार पर हमलावर दिखाई दे रहे हैं वो कांग्रेसी, जिन कांग्रेसियों के राज में ही Arundhati Roy के ऊपर इस मामले को लेकर एफआईआर दर्ज हुई थी। वहीं आपके लिए बता दें राजदीप सरदेसाई ने भी Arundhati Roy को लेकर जो है वो फॉर्मर Twitter पर पोस्ट किया है। यही राजदीप सरदेसाई उस समय पर चुप थे जिस समय पर बिहार के ही एक पत्रकार मनीष कश्यप के ऊपर कार्रवाई होती है सिर्फ एक वीडियो को लेकर। वहां पर वहां पर तो उन्होंने भारत को लेकर भी कोई इस तरीके की बात नहीं की थी कि कश्मीर अलग है या फिर इस तरीके की चीजें, पर बावजूद इसके जब उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था, ये तमाम लोग और पत्रकारों की लॉबी पूरे तरीके से चुप थी। पर आज एक लेखिका जो हमेशा ही भारत के खिलाफ कई बार बयान देती हुई नजर आई हैं, आज उन्हीं Arundhati Roy के ऊपर अगर UAPA के तहत मामला चलाने की मंजूरी दे दी है तो उस पर सुनिए क्या कह रहे हैं राजदीप सरदेसाई। देखिए, राजदीप सरदेसाई ने लिखा है कि Delhi के एलजी ने UAPA के तहत 2010 के कथित नफरत भरे भाषण मामले में लेखिका, कार्यकर्ता और इसी के साथ Arundhati Roy के ऊपर जो है वो मुकदमा चलाने की मंजूरी दे दी है। चुनाव के समय पर नियमित रूप से धार्मिक जहर उगलने वाले लोग बच निकलेंगे और असहमति की अग्रणी आवाज यानी कि राष्ट्र विरोधी, यानी कि ऐसे लोग जो हमेशा आवाज को उठाते हैं उन लोगों को राष्ट्र विरोधी करार कर दिया जाएगा। ऐसे दिनों में हम अधिक एक गणतंत्र की तरह दिखाई देता है, यानी कि भारत को फिर एक बार ये तमाम नेता जो हैं और स्वयं भी जो पत्रकार हैं वो ये कह रहे हैं कि भारत एक रिपब्लिक ऑफ बनाना है। इसी के साथ सागरिका घोष जो कि राजदीप सरदेसाई की धर्मपत्नी है और टीएमसी की नेता भी हैं, उन्होंने भी सोशल मीडिया के माध्यम से कहा है, नहीं, Arundhati Roy पर UAPA के तहत नहीं चलाया जाना चाहिए, उससे सहमत हो या असहमत पर सहमति की एक शानदार आवाज है। इसके बजाय वोट के लिए हिंदू मुस्लिम की राजनीति करने वाले लोग, नफरत फैलाने वाले लोग, भारत के खिलाफ सबसे बड़े अपराध करने वाले लोग असली देशद्रोही हैं। देखिए आज किस तरीके से लगातार बौखलाहट सामने आ रही है। वहीं 100 करोड़ से ज्यादा आईएनएक्स का घोटाला करने वाले पी चिदम्बरम के बेटे कार्तिक चिदम्बरम का भी, यानी कि जो उनके बेटे हैं उनका भी एक पोस्ट सामने आया है और वो लिख रहे हैं कि एक लेखक के खिलाफ UAPA एक बार फिर से फांसीवादी सरकार, हमेशा फांसीवादी सरकार ही होती है। और ये तमाम वही Congress के नेता हैं जिन्होंने शायद इस पूरे मामले को लेकर 2010 में ध्यान भी नहीं दिया होगा, पर आज देश में Modi सरकार है, इसीलिए लगातार इस मामले को लेकर Congress के नेता और जो कुछ पत्रकार हैं वो इस तरीके से आवाज उठा रहे हैं जो सिर्फ सिलेक्टिव मुद्दों को लेकर ही अपने ट्वीट या फिर अपनी बात को आगे रखते हैं। इसी के साथ अगर हम बात करें Congress के नेता सुरेंद्र राजपूत की, जो कि बिहार से हैं, वो ये कह रहे हैं कि एलजी को तो इस्तीफा दे देना चाहिए, जब 14 साल का ये मामला था तो अब जाकर एलजी को क्यों ये तमाम चीजें याद आ रही हैं, ये तो राजनीति के चलते सब कुछ हो रहा है। इसी के साथ सुनिए और क्या कह रहे हैं सुरेंद्र राजपूत।
2010 से लेकर के 2024 तक एलजी साहब क्या उस फाइल को बैंक में रखकर उसका ब्याज खा रहे थे या वो मुकदमे दो हो जा रहे थे?
एलजी साहब अगर एक फाइल को 10 साल में नहीं देख सकते हैं या 14 साल में नहीं देख सकते हैं या एलजी साहब जब से आए हैं तब से नहीं देख सकते हैं, तो इससे बड़े दुर्भाग्य की क्या बात होगी। एलजी साहब को तो अपने पद से इस्तीफा दे देना चाहिए कि आप एक फाइल को निस्तारित करने में आपको 14 साल लगे। देखिए, ये सारी चीजें राजनीति से प्रेरित होकर के काम नहीं होना चाहिए। देश की सुरक्षा, एकता और अखंडता से कोई समझौता नहीं होना चाहिए। और अगर ये लाल फीताशाही चौदह-चौदह साल मुकदमों को डिले करती है तो इस लाल, लाल फीताशाही के खिलाफ भी सुप्रीम कोर्ट को कार्रवाई करनी चाहिए।
जहां एक तरफ विपक्ष की लगातार इस पूरे मामले को लेकर बौखलाहट सामने आ रही है, तो वहीं दूसरी तरफ BJP के नेता यासिर जिलानी ने भी इस पूरे मामले को लेकर अपनी बात आगे रखी है और उन्होंने एएनआई से बात करते हुए सीधे तौर पर कहा है कि जो लोग भारत में रहकर भारत की बुराई करते हैं, नफरत फैलाते हैं और इस तरीके के शब्दों का प्रयोग करते हैं, उनके खिलाफ ऐसा एक्शन होना चाहिए और मैं इसके लिए एलजी का धन्यवाद करता हूं।
देखिए, अगर आप किसी रीजन को, किसी समुदाय को, किसी विशेष वजह से उसके ऊपर ऐसी टिप्पणी करते हैं जिससे सौहार्द बिगड़ जाए, जिससे आ, आ, कानून कहीं ना कहीं आ, कानून व्यवस्था के ऊपर प्रहार हो, ऐसी इस तरह की मानसिकता के लोगों के खिलाफ मुझे लगता है कि जब कोई मंजूरी केस के लिए दी जाती है तो ये उनके लिए सबक भी है और दूसरे लोगों के लिए इस तरह की चीज़ें नज़ीर पेश करती हैं। मैं Delhi के एलजी के साथ हूँ, जो उन्होंने Arundhati Roy और जिस आप प्रोफेसर शौकत की बात कर रहे हैं, जब आप भारत में रह के भारत के खिलाफ, भारत के खिलाफ नफरत, भारत की शांति को भंग करना और भारत में रहने के बाद दूसरे देश की गुणगान करना, ये देशद्रोह का मामला बनता है। ये एलजी साहब ने बहुत अच्छा कदम उठाया है।
ये पूरा मामला वो है जिसको लेकर आज विपक्ष बौखलाया हुआ है। वहीं जनता कह रही है कि ऐसे लोगों पर एक्शन होना चाहिए, चाहे फिर वो बहुत बड़े पत्रकार हों या फिर लेखक, क्योंकि भारत और कश्मीर के खिलाफ बयानबाजी करने वाले लोगों के ऊपर इसी तरीके से एक्शन होना चाहिए। खैर, आप लोगों की भी इस पूरे मामले को लेकर जो भी राय हो, आप भी हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।